Bihar Board के द्वारा जो है एक कटअप लिस्ट जारी किया गया है, जिसको NSP cut off list 2022 बोला गया है। इस कटअप लिस्ट में अगर आपका नाम है तो आपको जो है छत्तीस हजार रुपए स्कॉलरशिप मिलेंगे और आपको जो है फॉर्म फिलअप करने का मौका दिया जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं जो हूँ बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड की ऑफिशियली वेबसाइट पे और सर्कुलर वाले सेक्शन में आपको यहाँ पे 25/6/2022 को जो एक लिस्ट जारी किया गया है, NSP cut off list of student year 2022। देखिए, इसमें आपको छत्तीस हजार यानी पर मंथ एक हजार रुपये आपको तीन सालों तक दिया जाता है। एक साल में बारह मंथ होते हैं तो बारह तीन छत्तीस यानी छत्तीस हजार रुपये आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप मिलते हैं। ये कैसे आपको अप्लाई करना होता है, इसका क्या प्रोसेस होता है, कौन एलिजिबल है, ये पूरी इंफॉर्मेशन मैं आपको इसी वीडियो में शेयर करने वाला हूं। और ये जो एनएसपी लिस्ट है ये केवल बारहवीं क्लास के बच्चों के लिए, बॉयज और गर्ल्स दोनों का लिस्ट में नाम है। आपको नाम सर्च करना होगा, इसमें उसी का नाम है जिनका अच्छा खासा स्कोर है इंटरमीडिएट में। और जो बच्चे यहाँ पे साइंस आर्ट्स कॉमर्स दोनों विषय से हैं, उन दो तीनों का यहाँ पे जो है यहाँ पे लिस्ट में नाम शामिल है। देखते हैं यहाँ पे आर्ट्स का भी, साइंस का भी, कॉमर्स का भी। तो हम बात करेंगे प्रॉपर इसके बारे में, इसका जो है अप्लाई लिंक कहाँ से मिलेगा, कहाँ से आपको फॉर्म को फिल करना है, और हम इसमें यह भी जानेंगे कि आपको जो है किस तरह से यहाँ पे छत्तीस हजार रुपये स्कॉलरशिप मिलेंगी, फॉर्म फिल करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आप Bihar Board से बारहवीं क्लास क्वालिफाई हैं 2022 में, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए ताकि आपको पूरी इंफॉर्मेशन अच्छे से समझ में आए और आप जो है इस स्कॉलरशिप के लिए आसानी से यहाँ पे अप्लाई कर सके। देखिए यहाँ पे बोला गया है rate and duration of scholarship financial year बाईस तेईस, बाईस तेईस का जो यहाँ पे रेट मिलेगा आपको बारह हजार पर एनम ग्रेजुएशन करने के लिए फर्स्ट थ्री इयर्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। और अगर वही अगर आप जो है इसके आगे भी कंटिन्यू पढ़ाई करते हैं यानी पीजी करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं, तो पीजी के लिए बीस हजार पर एनम यानी चालीस हजार आपको पीजी के लिए मिलेगा। तो ये यहाँ पे जो है इसका जो है रेट है और ड्यूरेशन है स्कॉलरशिप का बाईस तेईस सेशन के लिए। ये बिल्कुल जो है गवर्नमेंट की वेबसाइट पे दर्शाया गया सारी चीजों को मैं आपको एक एक करके यहाँ पे जो है बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, आप ओवरऑल जानकारी समझ गए। अब आइए समझते हैं डिटेल में। सबसे पहले हम यहाँ पे ये समझते हैं कि आपको लिस्ट कैसे जो है खोजना है और लिस्ट में नाम कैसे ढूंढना है। तो देखिए सिंपल है, आप सबसे पहले क्या करेंगे, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ऑफिशियली वेबसाइट पे आ जाएंगे। आप सबको पता ही है ये बिहार विद्यालय, या मैं आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से भी क्लिक करके यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ आने के बाद से आपको नीचे आना है, यहाँ पे सर्कुलर्स का एक ऑप्शन मिलेगा। सर्कुलर वाले सेक्शन में देखिए पच्चीस छह दो हजार बाईस को जो है एक यहाँ पे लिस्ट आया हुआ है, NSP cut off list student year 2022। इस पे आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे इस तरह से जो है आपको बारह पेज का, आप सोचिए एक पेज पे कितने बच्चे यहाँ पे जो है हैं, आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं। बारह सौ उनतालीस पेज का ये पीडीएफ है। इस एक पेज पे जो है काफी सारे बच्चों का नाम है। इसी तरह से आप सोच सकते हैं अगर एक पेज पे जो है पचास बच्चे का नाम हो और बारह सौ जो है उनतालीस पेज हो तो आप काउंट कर सकते हैं काफी ज्यादा मात्रा में बच्चों का यहाँ पे नाम है। तो आप ये लिस्ट डाउनलोड कर लेंगे और यहाँ पे देखिए ये कटअप लिस्ट जो है सीएसएस, यहाँ पे देखिए सीएसएस का मतलब क्या हुआ, सीएसएस का मतलब हो गया फ्रेंड्स जो है यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया है central sector scheme of scholarship. ये स्कॉलरशिप का नाम है सेंट्रल सेक्टर स्कीम। मैं आपको भी बताऊंगा कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। तो यहाँ पे कटअप लिस्ट जो बना है वो कितना मार्क्स पे बना है तो आप यहाँ पे समझ लीजिए सबसे पहले, फिर आप जो अपना नाम सर्च करिएगा। 500 मार्क्स का होता है इंटरमीडिएट, आप सबको पता है। अगर आप साइंस से हैं और जनरल कैटेगरी से हैं तो 375 नंबर आपका है या इससे ज्यादा है तो आपका इसमें लिस्ट में नाम शामिल होगा। अगर आप ओबीसी से हैं, 378 नंबर साइंस से पढ़ाई किए हैं और 378 या 378 से ऊपर है तो आपका नाम इसमें होगा। एससी एसटी से यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया है। वही अगर कोई आर्ट्स से है और उनका जो है जनरल कैटेगरी है तीन सौ बहत्तर नंबर आया हुआ है तो या उससे अधिक है तो आपका यहाँ पे नाम 110% है। उसी तरह से कॉमर्स का है, साइंस का है, आर्ट्स का है और यहाँ पे फीमेल का अलग कटअप है। जैसे अगर मान लीजिए जनरल कैटेगरी से कोई फीमेल है 375 नंबर साइंस पे लाई है या इससे ज्यादा लाई है तो उनका नाम यहाँ पे शामिल है। ओबीसी साइंस फीमेल के लिए 376 नंबर लाई है या उससे ज्यादा लाई है तो उनका नाम शामिल है। इस तरह से आप यहाँ पे देखेंगे इतना मार्क्स या इससे ज्यादा है आपका इंटरमीडिएट में तो आप यहाँ पे जो है शामिल रहेंगे इस लिस्ट में। अब कैसे सर्च करना है ये मैं आपको बताता हूं। सिंपल आप कंट्रोल एफ करेंगे, क्या करेंगे, कंट्रोल एफ, यहाँ पे देखिए फाइंड का ऑप्शन आ जाएगा। फाइंड में आप अपना जो है रजिस्ट्रेशन नंबर, जो इंटरमीडिएट का रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो आप यहाँ पे लिखेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, ऊपर का जो है यहाँ पे स्टार्टिंग का आपका क्या है, रोल कोड है, माइनस देके यहाँ पे रोल नंबर लिखा गया। आप इस लिख के इंटर दबा देंगे। इंटर दबाते ही थोड़ा सा समय आपको लगेगा क्योंकि ये कंप्यूटर आपका सर्च कर रहा है। मोबाइल से भी आप सर्च कर सकते हैं, मोबाइल से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। कॉर्नर पे यहाँ पे थ्री लाइन होता है, उस पर क्लिक करेंगे, फाइंड का ऑप्शन आएगा। देखिए यहाँ पे आ गया Result. तो यहाँ पे फाइंड पे जाके जो है अपना ये चीज लिखेंगे ना इतना, तो आपका नाम जो है कुछ समय लगेगा, हाईलाइट हो जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पे जो सर्च किया कंप्यूटर से, मेरा कंप्यूटर थोड़ा फास्ट है तो यहाँ पे जल्दी से आ गया। अगर कोई स्लो कंप्यूटर है तो थोड़ा सा उसमें समय लग सकता है। तो देखिए इनका नाम यहाँ पे शो हो गया और इनका यहाँ पे जो है डेट ऑफ बर्थ, इनका फादर्स नेम, मेल है कि फीमेल है, किस कैटेगरी से है, साइंस क्या है, और इनका जो है ये भी बता दिया है कितना परसेंट पे कटअप उठाया है। तो इस तरह से आप अपना नाम को सर्च करेंगे। तो आप जल्दी से सर्च कर लीजिए अपना नाम और कमेंट बॉक्स में हमें बताइए कि क्या आपका नाम शामिल है कि नहीं है।
अब बात आती है आपका नाम इसमें शामिल है तो अब आपको किस तरह से फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो आपका स्कॉलरशिप यहाँ पे कंफर्म मिलने वाला है। तो देखिए, आप एक बार यहाँ से कंफर्म हो लीजिए कि आपका इस मेरिट लिस्ट में नाम है, फिर आप यहाँ पे इसके बाद समझिए कि आपको कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। तो देखिए, इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको जो है नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे जाना होगा। नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल, ये देखिए मैंने आपको बताया ना, सेंट्रल सेक्टर स्कीम होता है। सेंट्रल सेक्टर यानी जो है केंद्र सरकार के द्वारा जो स्कॉलरशिप दी जाती है। हर राज्य जो है अपना मेरिट लिस्ट जारी करती है, मेरिट लिस्ट में बच्चों का लिस्ट देती है, जैसे कि Bihar Board यहाँ पे जारी किया हुआ है। और उसके बाद जो बच्चे एलिजिबल होते हैं वो जो है फॉर्म को अप्लाई करते हैं इनके जो है पोर्टल पे, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे। और देखिए ये मैंने जो निकाला हुआ है वेबसाइट से ही, scholarship dot G O V dot in, ये जो है एनएसपी के वेबसाइट से मैंने निकाला हुआ है, जिसमें बताया गया है कि क्या रेट मिलने वाला है। बारह हजार पर एनम आपको मिलेगा ग्रेजुएशन करने के लिए। तो आप इंटरमीडिएट क्वालिफाई हैं, अब आप क्या करेंगे, ग्रेजुएशन करेंगे, ग्रेजुएशन में एडमिशन लेंगे। तो ग्रेजुएशन में एडमिशन जब ले लेंगे ना, उसके बाद यहाँ पे आपको फॉर्म को अप्लाई करना होता है, क्योंकि जब आप यहाँ पे एडमिशन ले लेंगे ना तो फर्स्ट ईयर का बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको बनवाना होता है, जहां आपने जिस कॉलेज में ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया है बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होता है। तो कैसे, देखिए मैं आपको बताता हूँ, आप एनएसपी सर्च करेंगे गूगल में जाके, नेशनल स्कॉलरशिप यहाँ पे खुल जाएगा पोर्टल। नहीं है, यहाँ पे देखिए आपको डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन में आना है। देखिए यहाँ पे central sector scheme of scholarship for college and universities, अभी यहाँ पे क्लोज दिखा रहा है, क्लोज, और अभी यहाँ पे 15 अप्रैल 2022 को क्लोज कर दिया गया है। यहीं पे आप एफ ए क्यू गाइडलाइंस वगैरह देख सकते हैं। एफ ए क्यू गाइडलाइंस में आएंगे तो गाइडलाइंस में आपको सारी जानकारी बताई गई है इस स्कॉलरशिप के बारे में। देखिए यहाँ पे जो है बताया गया है एकेडमिक ईयर 2022-23 और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, स्कोप क्या है, अलॉटमेंट ऑफ स्कॉलरशिप क्या है, इसके बाद से एलिजिबिलिटी फॉर स्कॉलरशिप क्या है। जिनकी फैमिली इनकम साढ़े चार लाख से कम होती है वो यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करते हैं। तो आपको यहाँ पे सारी जानकारी मिल जाती है नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के बारे में। और यहीं पे आपको देखिए रेट भी बताया गया है कि आपको कितना रुपया स्कॉलरशिप दिया जाएगा। तो बारह हजार पर एनम और ग्रेजुएशन लेवल के लिए फर्स्ट थ्री इयर्स के लिए तीन साल तक। वही अगर आप इसके बाद भी कंटिन्यू रखते हैं अपना कोर्स को जारी यानी पीजी करते हैं तो आपको बीस हजार पर मंथ पीजी के लिए मिलेगा इसी स्कॉलरशिप से। तो ये सारी जानकारी यहाँ पे आपको बताई गई है। पेमेंट कैसे मिलेगा तो आपको जो डीबीटी के माध्यम से आप ही के अकाउंट पे जाएगा। तो देखिए अभी इसका जो है फॉर्म फिलअप स्टार्ट नहीं किया गया है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहीं से आपको फॉर्म को अप्लाई करना होता है, रजिस्ट्रेशन करके यहाँ से, यहाँ से आपको फ्रेश अप्लाई करके न्यू रजिस्ट्रेशन करके आपको जो अप्लाई करना होता है। लेकिन अभी यहाँ पे फॉर्म अप्लाई नहीं है, तो फिलहाल आप अपने लिस्ट में नाम को देखिए, जैसे इसका फॉर्म अप्लाई स्टार्ट होगा मैं आपको एक सेपरेट वीडियो ला दूंगा कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। फिलहाल अभी सभी कॉलेज में एडमिशन ही चल रहे हैं, तो एडमिशन तब तक आप कराइए ग्रेजुएशन में, फिर जो है इसके लिए आपको फॉर्म का डेट भी आ जाएगा उसी समय जब तक एडमिशन होगा। फॉर्म अप्लाई करते वक्त आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट बनवाना होता है कि हाँ आपने एडमिशन ले लिया है उस कॉलेज में, और यहाँ पे अपलोड करना होता है। तो आप डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या बनवा लेंगे, जाति, निवास, आय, ये तीन चीज बनवा लेंगे।
उसके बाद से आपका जो एडमिशन है वो आप एडमिशन कंफर्म करवा लेंगे ग्रेजुएशन में, और वहां से बोनाफाइड, जब यहाँ पे आप अप्लाई करेंगे ना तो एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट का फॉर्मेट निकलेगा, तो आप जो है वहां से जो है बोनाफाइड बनवाएंगे इसी फॉर्मेट पे, यहां से निकलेगा इस पोर्टल से जब आप अप्लाई करेंगे तो। तो ये इसका फुल प्रोसेस है फ्रेंड्स। और आप यूट्यूब पे जाके सर्च करेंगे ना DS helping forever CSS scholarship, तो मैंने पिछले साल भी यहाँ पे वीडियो बना के बताया था। देखिए यहाँ पे इंटर पास स्कॉलरशिप सीएसएस यहाँ पे, और छत्तीस हजार मिलेगा स्कॉलरशिप यहाँ पे देख सकते हैं। आठ महीना पहले दो हज़ार इक्कीस का जिनका लिस्ट आया था, तो ये वाली वीडियो पंद्रह मिनट का है, मैंने step by step form fill करके बताया था दो हज़ार इक्कीस में। सेम इस बार भी वही प्रोसेस है, और इक्कीस वाले हर साल ये आता है, हर साल बाईस में आया है, इक्कीस में आया था, बीस में भी आया था, आने वाले दो हज़ार बाईस में भी आएगा। तो सभी बच्चों के लिए यहाँ पे हर साल जो है ये लिस्ट जारी होता है, और सभी बच्चे यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करते हैं जिनका भी लिस्ट में नाम आता है, और उनको पैसे भी मिलते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो है सात महीना पहले यहाँ पे जो है बताया है, इसके साथ साथ इंटरमीडिएट मैंने दो हज़ार इक्कीस का फॉर्म भर के बताया। तो मैं हर साल वीडियो लाता हूँ फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं और आप सर्च भी कर सकते हैं यूट्यूब पे, नहीं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा प्रीवियस ईयर्स का। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको सारी जानकारी, सारी इंफॉर्मेशन इस स्कॉलरशिप के बारे में समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट्स है, कमेंट है आपके मन में, तो आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर पूछिएगा। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।